नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bajrang news point में। देश के तमाम राज्यों के मौसम की सही और सटीक जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। इस चैनल पे आपको मौसम की सही जानकारी हमेशा सबसे पहले प्रदान की जाती है। आज से नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो चुका है और 12 मार्च से देश में भारी बारिश, आंधी तूफान का दौर शुरू हो जाएगा। कौन कौन से राज्यों में बारिश, ओले पड़ने की चेतावनी है, आपको पूरी जानकारी देंगे। एक एक राज्य के जिले अनुसार आपको मिलेगी, तो लास्ट तक वीडियो को पूरा देखिएगा। पश्चिमी विक्षोभ इस समय सक्रिय हो चुका है और इसका असर हमें आज मैदानी इलाकों पर भी दिखाई देना शुरू हो जाएगा। अब राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में लगातार मौसम परिवर्तित होगा। कई जगहों पर बादल पहुंचने शुरू हो गए हैं, तो अब 12 मार्च से लगातार बारिश का दौर शुरू हो जाएगा जो कि 15 मार्च तक चलेगा। पहाड़ों पर जो बादल बने हुए हैं वह कब तक बारिश देंगे, अगला सिस्टम कब आएगा, इसकी पूरी जानकारी आपको देंगे। बंगाल की खाड़ी की हवाएं मध्य भारत के भागों तक पहुंच रही है और इन हवाओं के कारण 16 मार्च से 20 मार्च के बीच कई जगहों पर मध्यम से भारी बारिश देखने को फिर मिलेगी। नया पश्चिमी विक्षोभ 12 मार्च को पहुंचने वाला है। आज एक नया सिस्टम आया है और दूसरा पश्चिमी विक्षोभ फिर सक्रिय होगा, यानी अगले तीन दिनों तक लगातार बारिश का दौर जारी हो जाएगा। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, गिलगित बल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद से लेकर लद्दाख और उत्तराखंड के कई इलाकों में बारिश के साथ भारी बर्फबारी की चेतावनी है। यह अभी भी आज भी गतिविधि जारी रहेगी और 12 मार्च को भी लगातार बारिश होगी। वहीं 12 मार्च को जम्मू कश्मीर, श्रीनगर, गुलमर्ग, कांजीकुंड, पहलगाम से लेकर तमाम इलाकों में, इधर धर्मशाला से लेकर कुल्लू मनाली तक लगातार बारिश के साथ बर्फबारी पड़ने की आशंका है। दक्षिणी हिमाचल प्रदेश, शिमला, इधर देहरादून से लेकर नैनीताल, पंतनगर के बीच फिलहाल ज़्यादा बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। नीचे के इलाकों में पंजाब और राजस्थान, उत्तरी पश्चिमी क्षेत्रों में दिल्ली, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के भागों पर बादल पहुंचने शुरू हो चुके हैं, जो कि 12 मार्च से बारिश देना शुरू कर देंगे। अगर कल आपको देखने को मिलेगा, यह बादल जल्द ही बारिश के रूप में परिवर्तित हो जाएंगे और कई जगहों पर बारिश के साथ ओले पड़ने भी शुरू हो जाएंगे। ओवरऑल अगर मैं कहूं तो बारिश ही नहीं, कई जगहों पर भारी बारिश के साथ ओले भी पड़ेंगे। अगर बात करें फरीदकोट, बरनाला, मोगा समेत पटियाला से लेकर इधर शहीद भगत सिंह नगर, साहिबजादा अजीत सिंह नगर में अंबाला, चंडीगढ़ से लेकर करनाल, कैथल, हिसार, सिरसा, श्री गंगानगर से लेकर बीकानेर, चूरू, भरतपुर, सीकर, अलवर के बीच कहीं कहीं पर कुछ तरह के बादल और लगातार एक नया तूफान सक्रिय हो रहा है, जिसकी वजह से अगले तीन दिनों तक यहाँ पर बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। इन भागों में कहीं कहीं पर आज रात में और कल सुबह अर्ली मॉर्निंग बारिश होना शुरू हो जाएगी।
अगर बात करें तो बादलों की गर्जना के साथ कहीं कहीं पर बूंदाबांदी और बिजली गिरने की भी आशंका है। इसके बाद यहाँ से बादल पूरी तरह मूव करेंगे और पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी दिशा की ओर ठंडी हवाएँ चलना शुरू होंगी और पंजाब और पूरे राजस्थान को ये प्रभावित करना शुरू कर देगी। सिवाय दक्षिण क्षेत्रों को छोड़कर बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर से लेकर सवाई माधोपुर के नीचे का जो हिस्सा है, इन भागों में हवाओं का असर कम रहेगा, लेकिन उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में जरूर असर रहेगा। हरियाणा, पंजाब, दिल्ली से लेकर पूरे उत्तर प्रदेश में इन हवाओं का असर होगा, जिसके कारण यहाँ पर न्यूनतम तापमान फिर नीचे जाएगा। अभी भी नॉर्मल टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जा रहा है। अधिकांश जगहों पर अगले 24 घंटे के दौरान मौसम में फिर सर्दी आएगी। 12 मार्च को सुबह से ही तापमान कम होगा और बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में आगरा, अलीगढ़, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, शामली, गाजियाबाद, बागपत, मेरठ, मुरादाबाद, सहारनपुर, नजीबाबाद, रामपुर से लेकर बरेली, शाहजहांपुर और आसपास के इलाकों में कहीं कहीं पर थोड़ी बूंदाबांदी जैसा माहौल रहेगा। इसके अलावा अगर पूर्व की तरफ चलें तो झांसी हो या एटा, मैनपुरी, ललितपुर, कानपुर नगर, कानपुर देहात, लखनऊ, अमेठी, रायबरेली, बाराबंकी, बहराइच, गोंडा, बस्ती, श्रावस्ती, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, अयोध्या, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, प्रयागराज, जौनपुर, आजमगढ़, वाराणसी, इधर बलिया से लेकर देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, महाराजगंज के बीच गाजीपुर, मऊ, चंदौली समेत सोनभद्र, भदोही, मिर्जापुर आसपास के भागों में लगातार छिटपुट बारिश होने का दौर जारी हो जाएगा। दोपहर के बाद लगातार ठंडी हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी। इन हवाओं में ठंडक होने के कारण एक तरफ आसमान साफ होगा, शुष्क हवाएं होंगी, आसमान साफ होगा, फिर से कई जगहों पर बारिश का दौर शुरू होने के लिए बादल छाने शुरू हो जाएंगे और 13 मार्च को यहाँ पर तेज बारिश होगी। वहीं बात करें झारखंड, पश्चिम बंगाल के भागों में भी शुष्क मौसम रहेगा सभी जगहों पर और पश्चिमी चंपारण से लेकर किशनगंज, पूर्णिया, अररिया, देवरिया, भागलपुर, दरभंगा, पटना समेत गया, नवादा, बक्सर, कैमूर, लखीसराय इन सभी भागों पर ड्राई वेदर रहेगा। बादल यहाँ पर ज़्यादा नहीं दिखाई देंगे, लेकिन 13 मार्च के बाद यहाँ पर फिर से बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। सिंहभूम समेत दक्षिण क्षेत्रों में और दक्षिण पश्चिम बंगाल के कुछ इलाकों में बादल छाएंगे, लेकिन बारिश नहीं होगी और बिहार में तापमान फिर से गिरेगा। ठंडी हवाओं के असर के कारण सिक्किम तथा उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा में ड्राई वेदर, अरुणाचल प्रदेश के अधिकांश इलाकों में शुष्क मौसम रहेगा, लेकिन कुछ इलाके ऐसे भी हो सकते हैं जहां पर थोड़ी बहुत वर्षा होने की संभावनाएं नजर आ रही है। उत्तरी तराई वाले क्षेत्रों, उत्तरी हिमालय क्षेत्र, तराई नहीं हिमालय क्षेत्र जो पहाड़ी क्षेत्र है, और इसके बाद मध्य भारत के भागों की स्थिति देखें तो यहाँ पर जैसा कि आपको बताया गया जैसलमेर के नीचे का जो हिस्सा है, राजस्थान के इसके नीचे के रीजन में और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, गुजरात, महाराष्ट्र सभी भागों में आर्द्रता का फ्लो रहेगा। आर्द्रता आएगी तो कई जगहों पर बारिश का दौर शुरू हो जाएगा।
भोपाल, सागर, जबलपुर, उमरिया से लेकर इधर पेंड्रा रोड, रायपुर, ओडिशा के दक्षिणी क्षेत्रों में, महाराष्ट्र के कई इलाकों में विशेष तौर पर विदर्भ, मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में बादल नीचे की तरफ से आने वाली नमी के कारण यहाँ पर बनेंगे। यहाँ पर हालांकि संभावनाएं बारिश की कम है, लेकिन तेरह मार्च के बाद यहाँ पर बारिश आना शुरू हो जाएगी। लेकिन दक्षिण ओडिशा और ज्वाइनिंग छत्तीसगढ़ में कहीं कहीं पर कुछ बूंदें पड़ सकती है। अभी भी यहाँ पर बारिश का मौसम आज बना हुआ है, कल थोड़ा सा रहेगा और धीरे धीरे ये स्थितियाँ ज़्यादा प्रबल होती जाएंगी, जो कि 16 मार्च से लेकर 20 मार्च के बीच यहाँ पर कई राज्य कई राज्यों में जमकर बारिश होगी। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पाडुचेरी, लक्षद्वीप से लेकर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अधिकांश इलाकों में अभी मौसम साफ रहेगा, लेकिन तेरह मार्च से यहाँ पर बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। उत्तरी अंडमान में बादल गरजने शुरू होंगे। वहीं कोचीन और आसपास के इलाकों में भी थोड़ी बहुत वर्षा हो सकती है। तमिलनाडु से लेकर कर्नाटक का जो आंतरिक हिस्सा है और आंध्र प्रदेश, रायलसीमा तथा तेलंगाना का ये रीजन है, इन भागों में भी कुछ इलाकों में बादल बन सकते हैं और बारिश की संभावना है। विपरीत दिशा की हवाओं के टकराने के कारण हवाएं ऊपर की तरफ उठेंगी, उस जगह पर पहुंचेगी जहां बादल बनते हैं, तो बादल यहां पर कुछ बन सकते हैं, लेकिन बारिश की संभावना अभी कम है। वहीं आने वाले 24 घंटे के दौरान उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश के साथ बर्फबारी का दौर जारी हो सकता है। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में अगले तीन दिनों तक हल्की बारिश के साथ जो है मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश के तकरीबन 35 जिलों में जो है हल्की बारिश का दौर 13 मार्च से शुरू हो जाएगा और कई जगहों पर बारिश की जो आशंका है वो भारतीय मौसम विभाग ने जताई है। तो मौसम विभाग की माने तो देश के कई राज्यों में अगले तीन से चार दिनों तक लगातार मौसम परिवर्तित होगा और बारिश के साथ जो है बर्फबारी का एक नया दौर भी शुरू हो जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों बात करें तो 12 मार्च से जो नया पश्चिमी विक्षोभ आएगा उसकी वजह से भी मौसम में एक बड़ा परिवर्तन हमें दिखाई देना शुरू हो जाएगा। तो आप कौन से राज्य से हैं और आपके राज्य और आपके ज़िले का मौसम आज कैसा रहा, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को आप लाइक और शेयर कर दें। मौसम की जानकारी आपको सबसे पहले चैनल पर मिलती रहती है, तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। आप सभी का बेहद धन्यवाद।